Hello friends, higher mathematics की matrix की सीरीज़ में आज हम matrix के कुछ बेसिक्स की बात करेंगे और इसके बाद हम कुछ स्पेशल टाइप्स ऑफ matrix के बारे में जानेंगे। देन हम matrix की रैंक कैसे निकालते हैं उसे सीखेंगे और उसके matrix के एप्लीकेशंस और उसकी characteristics के बारे में जानेंगे।
के बाद कुछ तो
आज हम बात करते हैं बेसिक की, क्योंकि किसी भी चीज़ को जानने के पहले सबसे पहले ज़रूरी है उसका बेसिक जानना। तो आज हम matrix के बेसिक को डिस्कस करते हैं। Matrix क्या होता है? A matrix is a rectangular array. Matrix जो है एक रेक्टेंगुलर एरे होता है जिसके अंदर में क्या होते हैं, नंबर्स होते हैं। मान लिया कोई भी नंबर है A B C D E F G H I J K L, ऐसे कुछ नंबर्स होते हैं और ये रोज़ और कॉलम्स में अरेंज होते हैं। और ये जो नंबर्स होते हैं, ये ए बी सी डी जो भी हैं, ये सारे नंबर्स को हम कहते हैं एलिमेंट ऑफ matrix. इन्हें बोलते हैं एलिमेंट्स ऑफ matrix. ओके, अब हम बात कर लेते हैं matrix के ऑर्डर की। Matrix के ऑर्डर की बात करते हैं तो जैसे इसी को हम ले लें तो इसमें हमें थ्री रोज़ दिख रही हैं और फोर कॉलम्स दिख रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि सिंपली इसे हम थ्री क्रॉस फोर की matrix बोलेंगे। और ये जो रेक्टेंगुलर एरे होता है इसे इनक्लोज्ड करने के लिए हम ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, और इस फॉर्म का भी कभी-कभी यूज़ हो जाता है। अब देखिए स्क्रीन पे जो matrix शो हो रही है, अगर इसमें एम रोज़ हो, M rows and N columns, N columns, M rows and N columns की matrix हो तो इसे हम बोलेंगे एम क्रॉस एन की matrix. इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, order is equal to M cross N का ऑर्डर। अब इस matrix में अगर हमें किसी एलिमेंट को आइडेंटिफाई करना है या उसकी लोकेशन फाइंड आउट करनी है तो उसे हम कैसे डिनोट करेंगे। जैसे कि मान लीजिए ये वाला एलिमेंट है, तो अगर इसकी रो आयथ है, आयथ रो पर है ये, एंड जेथ कॉलम पे है, जेथ कॉलम पे है, that means I is equal to two and J is equal to भी टू हेयर। इस केस में यहाँ पे आई भी टू है और जे भी टू है, तब इससे बोलेंगे A I J, A I J, that means A two two. Similarly अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे रो कौन सी है, एम और जे के प्लेस पे कॉलम कौन सा है, वन, तो क्या हो जाएगा ये A I J, that means A M one, A M one का एलिमेंट हो गया। अब देखते हैं रो matrix क्या होती है। What is row matrix? A matrix containing single row is called row matrix. That means एक ऐसी matrix जिसमें केवल रो में एलिमेंट हो उसे हम बोलते हैं रो matrix. तो इसके एग्जांपल्स देख लेते हैं। एग्जांपल्स जैसे कि एक matrix ए है, ये इसका एक एग्जांपल हो गया।
ऐसी matrix
जिस जिसमें केवल रो में एलिमेंट हो उसे कहते हैं रो matrix. एक इसका अदर एग्जांपल देख लेते हैं, थ्री टू वन, ऐसे भी हो सकता है।
कॉलम
कॉलम चाहे जितने भी हों लेकिन आपकी रो केवल एक ही होनी चाहिए, single row. Single row matrix क्या कहलाती है? Row matrix. अब देखते हैं कॉलम matrix क्या होता है। A matrix, a matrix containing, a matrix containing only one column, a matrix containing only one column is called column matrix. इसका एग्जांपल देखते हैं। इसका एग्जांपल क्या है, कोई एक matrix ले लेते हैं, four five six, and second example is one two minus one five. That means rows चाहे जितनी हो लेकिन कॉलम केवल सिंगल होना चाहिए, तो उसे हम बोलते हैं कॉलम matrix. अब इनके ऑर्डर्स भी देख लेते हैं। देखिए ये जो matrix है आपकी, ये है थ्री क्रॉस वन ऑर्डर की, और ये वाली क्या हो जाएगी फोर क्रॉस वन की, because rows are four and single column. और रो matrix में भी देख लेते हैं, ऑर्डर क्या हो जाएगा one cross four, because row तो केवल एक ही है और कॉलम कितने हैं फोर। सेकंड वाला क्या हो जाएगा वन क्रॉस थ्री ऑर्डर का। अब हम देखते हैं नल matrix, या इसे बोलते हैं zero matrix. A matrix in which all the elements are zero, that means कोई एक ऐसी matrix जिसमें सभी एलिमेंट ज़ीरो हों। अब इसमें कॉलम और रो का कोई बाउंडेशन नहीं है, कितने भी कॉलम और कितने भी रोज़ हो सकती हैं, लेकिन उसके सारे एलिमेंट्स ज़ीरो होने चाहिए। इसका एग्जांपल देख लेते हैं। एक थ्री क्रॉस थ्री के matrix लेते हैं जिसमें सभी एलिमेंट्स ज़ीरो हों, सभी एलिमेंट्स ज़ीरो हों कॉलम और रो में। ये थ्री क्रॉस थ्री के matrix, और इसी तरीके से टू क्रॉस टू की matrix ले लेते हैं जिसके सभी एलिमेंट्स ज़ीरो हैं, तो इन्हें क्या बोलेंगे, नल matrix और ज़ीरो matrix. अब स्क्वायर matrix को डिस्कस करते हैं। स्क्वायर matrix क्या होता है? A matrix which has the same number of rows and columns.
that means that means
जितने भी नंबर ऑफ रोज़ हों उतने ही नंबर ऑफ कॉलम होने चाहिए। इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि एक matrix ए है, इसमें एलिमेंट्स रखते हैं two one four minus one zero five two six and one. आप देख पा रहे होंगे इसमें आप जितनी रोज़ हैं उतने ही कॉलम्स हैं, तो ये इसमें कितने रोज़ और कितने कॉलम्स हैं, three rows and three columns. तो ये एक स्क्वायर matrix हो गई। अब इसमें डायगोनल्स भी हैं, तो देखिए जो ये वाला डायगोनल है फर्स्ट वाला, इसे हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल। इसे क्या कहते हैं, principal diagonal, principal diagonal, okay. क्योंकि इसके बाद हम इसी के पार्ट्स हैं कुछ diagonal matrix, scalar matrix, identity matrix क्या होता है ये सब पढ़ेंगे। तो प्रिंसिपल डायगोनल क्या होता है? ये जो पहला वाला डायगोनल है मिलता है, यही होता है प्रिंसिपल डायगोनल। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब जो स्क्वायर matrix होती है उसके तीन स्पेशल केस हो सकते हैं। कौन-कौन से? या तो वो स्क्वायर matrix डायगोनल matrix होगी, या फिर वो एक स्केलर matrix होगी, या आइडेंटिटी matrix भी हो सकती है। सबसे पहले बात करते हैं डायगोनल matrix की। डायगोनल matrix क्या होती है? एक ऐसी matrix जिसमें हमें एलिमेंट्स केवल प्रिंसिपल डायगोनल में मिले, दैट मीन्स जितने भी ऑफ डायगोनल्स एलिमेंट्स हैं वो सारे के सारे ज़ीरो हों। A I J is equal to zero for I does not equal to J. इसका एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि कोई matrix हो two zero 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 four zero nine zero and zero. तो इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे एलिमेंट्स केवल प्रिंसिपल डायगोनल में है, बाकी सारे ऑफ डायगोनल्स के एलिमेंट्स क्या हैं, ज़ीरो। तो ये हो गई आपकी डायगोनल matrix थ्री क्रॉस थ्री की। अगर ये matrix ए है तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, A is equal to two four and nine. अब डिस्कस करते हैं स्केलर matrix को। स्केलर matrix क्या होती है? A matrix in which principal diagonal elements of a diagonal matrix are identical. कोई एक डायगोनल matrix जिसके प्रिंसिपल डायगोनल के सभी एलिमेंट्स आइडेंटिकल हों। इसका एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कोई matrix ए है टू टू एंड टू और बाकी सारे एलिमेंट्स ज़ीरो। तो ये एक ऐसी matrix है जो कि डायगोनल है, डायगोनल matrix है एंड डायगोनल matrix के प्रिंसिपल डायगोनल के सभी एलिमेंट्स आइडेंटिकल हैं, आइडेंटिकल हैं। तो इसे हम बोलेंगे स्केलर matrix. अब हम बात करते हैं आइडेंटिटी matrix की, या इसे हम यूनिट matrix भी कहते हैं। A square matrix in which all the elements on the principal diagonal are one. एक ऐसी स्क्वायर matrix जिसमें प्रिंसिपल डायगोनल के सभी एलिमेंट वन हो और बाकी जितने भी ऑफ डायगोनल में है, प्रिंसिपल डायगोनल को छोड़कर बाकी जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सभी ज़ीरो हों, तो उसे हम कहते हैं आइडेंटिटी matrix. इसे हम जनरली आई से डिनोट करते हैं, आई। इसका एग्जांपल देख लेते हैं, one one zero and zero. ये हो गई टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी matrix. एंड इसका सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं, I is equal to one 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 zero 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 and zero. ये हो गई थ्री क्रॉस थ्री की आइडेंटिटी matrix. इसे रिमाइंड रखने के लिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
हमने स्क्वायर matrix के बारे में जान लिया है। अब इसमें हम स्क्वायर matrix का ट्रेस देख लेते हैं, क्या होता है trace of a square matrix. The sum of elements lying along the principal diagonal of a square matrix is called trace of a square matrix. It is denoted by trace T R और ट्रेस। जैसे कि अगर कोई matrix ए हो तो उसका ट्रेस कैसे डिनोट करेंगे, टी आर ऑफ ए और ट्रेस ऑफ ए। तो फॉर एग्जांपल हम कोई matrix लेते हैं, हमने matrix ए ले लिया two five six minus three minus one four five seven and nine. ये एक स्क्वायर matrix है थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की। तो इसका ट्रेस क्या हो जाएगा, trace of A will be two plus minus one plus nine, this will be ten. तो ये हो गया ट्रेस ऑफ ए स्क्वायर matrix. अब ट्रेस की कुछ प्रॉपर्टीज़ की बात कर लेते हैं। नंबर अगर हम कंसीडर करें कि ए और बी कोई दो ऐसे matrix हैं जो कि कंपेरेबल हैं, जो कि कंपेरेबल हैं। कंपेरेबल matrix क्या होती है? दो ऐसी matrix जिनमें रोज़ और कॉलम्स सेम हो। कहने का मतलब ये है अगर हम ए और बी कोई दो matrix ले लें तो उनमें number of rows and number of columns equal होने चाहिए, तो उन्हें हम कहेंगे कंपेरेबल matrix. अब इसे आप देख पा रहे होंगे नंबर ऑफ रोज़ दोनों में ही दो हैं और नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, तीन। कंपेरेबल matrix. तो हम बात कर रहे थे प्रॉपर्टीज़ की, तो ए और बी कोई एक, कोई दो ऐसी matrix हों जो कि कंपेरेबल हो, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या होगी, first property is trace of A plus B is equal to trace of A plus trace of B. Okay, and second property is trace of lambda A is equal to lambda trace of A. यहाँ पे लैम्डा कोई स्केलर है जो कि रियल या कॉम्प्लेक्स नंबर हो सकता है। थर्ड प्रॉपर्टी देखते हैं, trace of A B is equal to trace of B A. Okay, तो ये तीनों प्रॉपर्टी हो गई ट्रेस की। ये स्क्वायर matrix की ट्रेस का टॉपिक कंप्लीट हुआ।
अब हम देखते हैं एडिशन ऑफ मैट्रिसेस। एडिशन कब होता है मैट्रिसेस का? किन्हीं दो matrix का एडिशन तभी होगा जब वो matrix कंपेरेबल होंगी। अब कंपेरेबल matrix क्या होती है? अभी मैंने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि कोई दो matrix A and B comparable तब होंगी जब उनमें number of rows and number of columns equal होंगे। मतलब कि ए में जितनी रोज़ होंगी उतनी ही रोज़ बी में होनी चाहिए और जितने कॉलम ए में होंगे बी में भी उतने ही होने चाहिए।
और बी में बी में
तो हम कंपेरेबल matrix का एडिशन करते हैं। कोई दो matrix ले लेते हैं। मान लिया matrix A is five seven three nine and matrix B is two four seven eight. इनका एडिशन हम कैसे करेंगे? A plus B will be first element को फर्स्ट से ऐड करेंगे, five plus two, seven plus four, three plus seven and nine plus eight. This will be seven, eleven, seventeen. Okay, तो ये हो गया आपका एडिशन ऑफ मैट्रिसेस। अब हम डिस्कस करते हैं प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिसेस को। लेकिन प्रोडक्ट ऑफ मैट्रिसेस जानने के पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि कन्फर्मेबल matrix क्या होती है। कन्फर्मेबल matrix, कन्फर्मेबल matrix क्या होती है? कन्फर्मेबल मैट्रिसेस क्या होती हैं? अगर हम दो matrix ले लें ए और बी, तो number of columns in A is equal to number of rows in B. That means number of column in A must be equal to number of rows in B. Okay, अगर ये कंडीशन होगी तो ये दोनों matrix क्या कही जाएंगी? कन्फर्मेबल मैट्रिसेस। तो अब हम देखते हैं प्रोडक्ट क्या होता है मैट्रिसेस का। प्रोडक्ट क्या होता है? किन्हीं दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट हम तभी निकाल सकते हैं जब वो मैट्रिसेस कन्फर्मेबल हों, जब वो मैट्रिसेस कन्फर्मेबल हों। That means number of rows, number of rows in B is equal to number of columns in A. For example हम दो कन्फर्मेबल मैट्रिसेस ले लेते हैं। First is two three four seven five three and second is minus one two seven four eight three.
That means here
ये दोनों क्या हैं? कन्फर्मेबल मैट्रिसेस, कन्फर्मेबल मैट्रिसेस। तो अब इनका हम प्रोडक्ट निकाल सकते हैं। Then product two three four seven five three product with minus one two seven four eight and three.
A
प्रोडक्ट कैसे करते हैं? फर्स्ट रो का मल्टीप्लिकेशन फर्स्ट कॉलम के साथ में एंड then second row का सेकंड कॉलम के साथ में। तो ये क्या हो जाएगा? Two into minus one first element plus three into two plus four into seven and then two into four and plus three into eight plus four into three. Similarly नीचे कर लेते हैं seven into minus one plus five into two plus three into seven और इधर क्या हो जाएगा seven into four plus five into eight plus three into three. तो इसको ऐड करने पे आएगा, सॉल्व करने पे thirty two, forty four, twenty four and seventy seven. तो ऐसे हम प्रोडक्ट निकालते हैं किन्हीं दो कन्फर्मेबल मैट्रिसेस का। अब हम डिस्कस करते हैं ट्रांसपोज क्या होता है, interchangement of rows and columns. That means the transpose of a matrix A is a matrix obtained from A by interchanging rows and columns. किसी matrix ए का ट्रांसपोज क्या होता है, उस matrix में रोज और कॉलम को इंटरचेंज करने पे मिलता है। And it is denoted by A dash और A to the power T और ऐसे भी इसे हम डिनोट कर सकते हैं। अगर इसे हम सिंबल फॉर्म में लिखें, सिंबल्स में, तो अगर ए कोई matrix है A I J M cross N की, then A transpose will be A dash I J N cross M. Here A I J A dash I J is equal to A J I. ये हो गया transpose of a matrix. For example हम कोई matrix लेते हैं, एग्जाम्पल के लिए हमने एक matrix ए ले लिया, one two five three nine one eight two one. तो इसका ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, transpose will be transpose of A is equal to rows को कॉलम में कन्वर्ट करते हैं, one two five and three nine one eight two one, ये हो जाएगा ट्रांसपोज। इसी तरीके से एक सेकंड एग्जांपल लेते हैं, A is equal to one five three two one and nine. इसका ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, one five three two one and nine.
ये matrix हो गई टू क्रॉस थ्री ऑर्डर की एंड ये हो जाएगी थ्री क्रॉस टू ऑर्डर की। अब ट्रांसपोज matrix की कुछ प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं। अगर हम किसी matrix ए के ट्रांसपोज का ट्रांसपोज करते हैं तो हमें वही matrix फिर से मिल जाती है। And second properties, lambda A transpose is equal to lambda A का whole transpose, where lambda is a scalar. Third properties, अगर कोई दो matrix ए और बी हैं तो A plus B transpose is equal to A transpose plus B transpose. And अगर कोई दो matrix ए और बी हो then उनके प्रोडक्ट का ट्रांसपोज होगा B transpose A transpose. That means A B transpose is equal to B transpose A transpose. तो आज हमने कुछ टॉपिक्स को डिस्कस किया। सबसे पहले हमने matrix के बारे में जाना, उसके बाद हमने सीखा matrix रोज़ और कॉलम क्या होते हैं, एलिमेंट्स क्या होते हैं, फिर उसके बाद हमने स्क्वायर matrix सीखा and then addition of matrix, comfortable matrix जाना, उसके बाद प्रोडक्ट्स देखा इसका, फिर हमने ट्रांसपोज matrix को सीखा, then इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाना। अब नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे सिंगुलर नॉन सिंगुलर matrix क्या होती हैं, एडजॉइंट ऑफ matrix कैसे निकालते हैं, एडजॉइंट की शॉर्ट ट्रिक भी सीखेंगे एंड उसके बाद में कुछ स्पेशल टाइप्स ऑफ matrix की बात करेंगे। तो आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। Thank you.